बजट की तरफ निगाहें सबकी थी, लेकिन उम्मीद वर्सेस हाथ में आया क्या, इसी को लेकर हम इस वक्त FICCI में मौजूद हैं और तमाम उद्योगपतियों से हमारी बातचीत चल रही है। इस वक्त हमारे साथ पैनासोनिक इंडिया के CEO, साथ ही FICCI के को चेयरमैन मनीष शर्मा जी मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज तक पर। कितनी उम्मीद थी और कितना मिला?
उम्मीद मेरे ख्याल से कभी भी पूरी नहीं होती है। उम्मीद थोड़ी सी और ज़्यादा थी, बल्कि मैं ये बोलूँगा कि उम्मीद डिफरेंट थी। और जो अनाउंसमेंट्स आज हुए उससे काफ़ी खुशी है इंडस्ट्री को। इसलिए खुशी है कि जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं उनको एक सीधा सीधा बेनिफिट मिलता है, जो सैलरी क्लास है उसको एक क्लियर बेनिफिट मिलता है। और मेरे ख्याल से उस अनाउंसमेंट का उम्मीद से ज़्यादा सरकार ने आज अनाउंस किया है। और 5 लाख की जो इनकम की ब्रैकेट है मेरे ख्याल से बहुत सिग्निफिकेंट है, क्योंकि इसका एक रब ऑफ जो क्रिएट होगा, 25 से 30 हज़ार रुपये की जो डिस्पोजेबल इनकम क्रिएट होगी एनुअली, उसका मेरे ख्याल से कंजम्पशन के ऊपर एक क्लियर इम्पैक्ट आएगा। तो मैं बहुत खुश हूँ और मैं welcome करता हूँ इस अनाउंसमेंट का। और जहाँ तक उम्मीद की बात है, मेरे ख्याल से जो इंडस्ट्री की एक्सपेक्टेशन थी वो फंडामेंटली दो एरियाज़ के अंदर थी। पहला है कि हम किस तरीके से डिमांड को अनलॉक करें। हम सब जानते हैं कि पॉपुलेशन जो हमारे कंट्री की है उसका जो कंजम्पशन पोटेंशियल है वो काफ़ी बड़ा है, बट हम उसको अनलॉक कैसे करें। तो शायद जीएसटी के जो दर है जो हमारी इंडस्ट्री एक्सपेक्ट करती है कि उसको 28% से 18% के ऊपर लाया जाए, तो वहाँ पर एक एक्सपेक्टेशन थी और हम आगे रखेंगे, जो आने वाला बजट होगा उसके अंदर इस एक्सपेक्टेशन को रखेंगे। और दूसरी थी कि जो प्रधानमंत्री जी का जो प्रोग्राम है मेक इन इंडिया, उसको हम और कॉम्पिटिटिव कैसे बनाएं, किस तरीके से जहां पर आज रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट्स नेगोशिएट हो रहे हैं, आरसेप्स नेगोशिएट हो रहा है, in the backdrop of Asian treaties like FTAs, हम इंडिया का जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी है उसको और कैसे स्ट्रेंथन करें। तो उसमें एक बहुत बड़ी नेसेसिटी है कि किस तरीके से कंपोनेंट की मैन्युफैक्चरिंग कंट्री में लाई जाए, इकोनॉमीज ऑफ स्केल क्रिएट की जाए। तो उसमें कुछ उम्मीदें थीं कि किस तरीके से जो कंपोनेंट्स की इंपोर्ट ड्यूटीज़ हैं जो हमारी सरकार से लगातार एक्सपेक्टेशन है उसके ऊपर कुछ अनाउंसमेंट्स हों।
अब हम देख रहे हैं उद्योग जगत के लिए डायरेक्टली कुछ बड़ा अनाउंसमेंट नहीं हुआ, लेकिन इनडायरेक्टली कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इफेक्ट करेंगी। 10 में से नंबर देने तो आप कितने नंबर देंगे?
मेरे ख्याल से 10 में से 6.5 पॉइंट डिजर्व करता है ये बजट। कुछ सरप्राइजेज हैं, प्लेजेंट सरप्राइजेज हैं, तो इसलिए मैं 6.5 दूंगा।
Thank you so much sir हमसे बात करने के लिए। तो एक मिली जुली प्रतिक्रिया यहाँ पर हमें उद्योग जगत की तरफ से भी दिखाई दे रही है, लेकिन उम्मीदें बहुत हैं। लेकिन क्योंकि ये चुनावी साल है और ऐसे में जो बजट आया उसमें सामाजिक योजनाओं पर ज़्यादा जोर था, लेकिन उस लिहाज से भी आगे के वक्त को देखते हुए उम्मीद यहाँ पर उद्योग जगत पूरी जाहिर कर रहा है।